नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम, जिसका सीधे प्रीव्यू करने वाले fan code E C S T ten Stockholm का जो मैच है BOT VS LKP के बीच की। जैसे कि आपको मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है और आपको दिखा भी दिया है कि इन दोनों के बीच कुछ ही घंटे के अंतर से दो मैचेस है। तो हमें सबसे पहली मैच पर क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो कोई बात नहीं, क्रिएट अ टीम पर क्लिक कीजिएगा। लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं आपको एक एक करके प्रीव्यू करके दिखाऊंगा किस किस को लेना है, किसको नहीं लेना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं, ये सभी बातें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों फिर से एक बार रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपने अपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देर के my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको दिखा देता हूँ प्रीव्यू करके। दोस्तों यहाँ पे आर हलीम काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं और कीपिंग भी अच्छी कर लेते हैं, तो काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, तो इनको हमें लेना है पहली टीम में। बाकी उसके बाद अगर हम बात करें तो तीन बैट्समैन हमें लेने हैं, जेड महमूद, ए जावेद और सी रविचंद्रन को लेना है। जी हाँ दोस्तों, इन तीनों को ज़रूर लीजिएगा, काफ़ी अच्छे प्लेयर है और अच्छा परफॉर्मेंस भी कर सकते हैं और ज़रूर आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं। अगर बात करें ऑलराउंडर की तो पहली टीम में ऑफकोर्स मैं चार ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ, एम मोइज़ के साथ जा रहा हूँ, उसके बाद एम तारर के साथ जा रहा हूँ, एस सैयद के साथ जा रहा हूँ, आई मर्चेंट के साथ जा रहा हूँ। तो दोस्तों इसका एक रीज़न है कि चार ऑलराउंडर लेने के पीछे यही रीज़न है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिल सके, क्योंकि जो ऑलराउंडर होते हैं वो आपको पता है कि आपको बॉलिंग के भी पॉइंट मिला देते हैं और बैटिंग के भी पॉइंट देते हैं, तो इसलिए जैसे डबल पॉइंट देते हैं। इस वजह से मैंने पहली टीम में चार ऑलराउंडर्स को लिया है। अगले टीमों में मैं कुछ ना कुछ चेंजेस ज़रूर करता रहूँगा। फिर से बता दूँ, एम मोइज़, एम तारर, एस सैयद और आई मर्चेंट, इस तरह से चार अच्छे खासे ऑलराउंडर को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, जो कि आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सके दे सकते हैं। अगर बात करें गेंदबाजी की तो ओ कुरैशी है, के रशीद है और ए मोहम्मद है। दोस्तों इस सभी टीमों में काफ़ी ऐसे प्लेयर है जिनका परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रहा है, काफ़ी बढ़िया रहा है, और कुछ प्लेयर ऐसे भी है जिनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक भी रहा है और ख़राब भी रहा है, लेकिन काफ़ी अच्छे प्लेयर है सभी के सभी। ज़रूर आप इन सभी को अगर लेके एक अच्छी टीम बना रहे हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर सकते हैं। इसीलिए इसी तरह से टीम बनाइएगा, ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। कप्तान और वाइस कैप्टन की बात करें तो जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं, जेड महमूद को मैं इस टीम का कप्तान बना रहा हूँ और और एम तारर को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। हालाँकि एम तारर को काफ़ी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया, लेकिन दोस्तों कंसिस्टेंसी की अगर बात करें तो जेड महमूद की कंसिस्टेंसी थोड़ी ज़्यादा बेटर है, इसीलिए मुझे लगता है जेड महमूद को कप्तान बनाना ज़्यादा फ़ायदेमंद रह सकता है और एम तारर को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। हाँ, अगर आप चाहे तो उल्टा कर सकते हैं, एम तारर को कप्तान और जेड महमूद को वाइस कैप्टन, इस तरह से भी आप कर सकते हैं। लेकिन मैं ज़रूर कोशिश करूँगा अगली दो जो टीमें मैं बताऊँगा उसमें एम तारर को भी कहीं ना कहीं कैप्टन ज़रूर बना लूँ। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम बनी है दोस्तों। ऑफकोर्स मैं आपको सलाह ज़रूर दूंगा कि ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग जीतनी है तो ये टीम और मेरी बाकी की दोनों टीमें भी आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना काफ़ी ज़रूरी है, काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि एक टीम से आप ग्रैंड लीग नहीं जीत सकते, उसके लिए आपको मल्टीपल्स टीमें लगानी होगी और अलग-अलग कॉम्बिनेशन से लगानी होगी, तभी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। अच्छी खासी अर्निंग के बाद अगर आप स्मॉल लीग भी लगाना चाहें तो स्मॉल लीग भी लगा सकते हैं और वो भी उसमें भी जीत आपको इस टीम से हासिल हो सकते हैं। इस टीम को अभी क्लोज करते हैं और दूसरी टीम में दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है। यहाँ पे मैंने काफ़ी चेंजेस कर लिए, जैसे कि शुरुआत से ही देख पा रहे आर हलीम को तो रखा है, लेकिन उनके साथ एस ख्वाजा को भी ले रहा हूँ। इनका भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है, इतना बुरा नहीं रहा है कि उनको ना लिया जाए किसी भी टीम में, इसीलिए इस टीम में ज़रूर लूँगा, एक टीम में ही लूँगा लेकिन लूँगा ज़रूर। अगर बात करें बैटिंग की, ए नाइक को ले रहा हूँ, जेड महमूद को ले रहा हूँ, ए जावेद को ले रहा हूँ। तीनों के तीनों बेस्ट बैट्समैन है दोस्तों। पिछली टीम में भी जो हमारे बैट्समैन थे वो भी अच्छे थे, ये भी तीन अच्छे खासे बैट्समैन है, इसमें ज़्यादा चेंजेस मैंने नहीं किए। तो अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो एम तारर तो रहेंगे ही, एस सैयद और ए राजा, इस तरह से एक यहाँ पे भी ऑलराउंडर में भी चेंज है। ये राजा भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस, मतलब अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और अच्छा परफॉर्मेंस आगे और भी अच्छा कर सकते हैं, तो इसीलिए एक हाथ टीम में तो मैं इनको ज़रूर शामिल करूँगा और इसी टीम में मैं उनको ले रहा हूँ। काफ़ी बढ़िया है दोस्तों प्लेयर, आप ज़रूर इनके इनको एक टीम में ट्राई कर सकते हैं। अगर गेंदबाजी की बात करें तो ओ कुरैशी है, ए खान वन है दोस्तों, ए खान वन याद रखिएगा क्योंकि ए खान टू भी है यहाँ पे। तो के रशीद को भी इस टीम में मैं शामिल कर रहा हूँ। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन बना है, काफ़ी अच्छे हमारे पास कीपर है, बैट्समैन है, काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, काफ़ी अच्छे गेंदबाज है, सभी का मिलके एक, एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन बन चुका है। और आपको ऑफकोर्स ये टीम भी ग्रैंड लीग जिताने की काबिलियत रखती है, तो ग्रैंड लीग के लिए इस टीम को ज़रूर यूज़ कीजिएगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन एक ग्रैंड लीग लगा दीजिए, उसके बाद चाहे जितनी स्मॉल लीग लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपको ये भी टीम ग्रैंड लीग भी जिता सकती है, स्मॉल लीग भी जिता सकती है, या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा ही सकती है। तो इसीलिए ये भी टीम लगाना ज़रूरी है एज अ ग्रैंड लीग। हाँ, अगर आप स्मॉल लीग भी लगाना चाहे तो ग्रैंड लीग लगाने के बाद लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। कैप्टन की बात करें तो जैसे कि मैं पहले ही टीम में आपको बता चुका था कि एम तारर को कहीं ना कहीं कैप्टन ज़रूर बनाऊंगा, क्योंकि इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है दोस्तों, काफ़ी खतरनाक रहा है। तो ज़रूर पिछले एक दो मैचेस से थोड़ा डाउन रहा है, लेकिन ज़रूर इनको हम कप्तान बना सकते हैं, कहीं ना कहीं काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। अगर बात करें तो ए जावेद को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ दोस्तों, काफ़ी बढ़िया है दोनों की दोनों। एम तारर काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो ए जावेद काफ़ी अच्छे बैट्समैन है और स्ट्राइक रेट भी काफ़ी बढ़िया रख सकते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदे में रहेगा दोस्तों। आप ज़रूर इस तरह से कर सकते हैं, या फिर आपको उल्टा करना है, ए जावेद को कप्तान और एम तारर को वाइस कैप्टन, तो वैसा भी आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन मैं इस टीम में ज़रूर इसी तरह से रखूँगा और कहीं ना कहीं ए जावेद को तीसरी टीम का कप्तान बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। हाँ, अब इस टीम को फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग लगा दीजिएगा, उसके बाद चाहे आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ करें ना करें, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और तीसरी टीम मैं दिखा देता हूँ कि वो भी काफ़ी बेहतर बनी है। लेकिन मैं ज़रूर कहूँगा दोस्तों कि इस टीम को आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। हाँ, अगर आप थोड़ा रिस्क लेकर ग्रैंड स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मेरी सलाह है कि ग्रैंड लीग के लिए ही बेटर रहेगी। अब अगर बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं दो कीपर फिर से है, लेकिन कीपिंग में भी यहाँ पे चेंज कर लिया है। आर हलीम तो है ही, लेकिन ए असगर को पिछले दोनों टीमों में मैं नहीं ले पाया था, लेकिन इस टीम में ज़रूर लूँगा इन दोनों को। काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, दोनों के दोनों अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। बल्लेबाजी की बात करें तो एस खान है, जेड महमूद है और ए जावेद है, तीनों की तीनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं। हाँ, एस खान का परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन ज़रूर है, लेकिन बढ़िया प्लेयर है, टीम में सिलेक्ट ज़रूर कीजिएगा, एक टीम में कम से कम ज़रूर सिलेक्ट कर लीजिएगा, तो ताकि अगर ये अच्छा खेले तो आपको सबसे ज़्यादा पॉइंट दिला सके। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो एम तारा तो है ही, एम एस सैयद को भी लिया है और आई मर्चेंट को इस टीम में लिया है। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर है दोस्तों, जिनका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है और अगर देखें तो ये काफ़ी अच्छे प्लेयर भी है, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। गेंदबाजी की बात करें तो कुरैशी है, के रशीद है और ए खान टू को मैंने इस टीम में लिया है। जैसे कि मैंने बताया था पिछली टीम में ए खान वन को मैंने लिया है, इस टीम में ए खान टू को ले रहा हूँ। ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है, ज़रूर एक आध टीम में ट्राई करने में कोई बुराई नहीं है दोस्तों, क्योंकि अगर ये भी अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपके दुर्ग के, के साबित हो सकते हैं, आपको ग्रैंड लीग जिताने में काफ़ी हेल्प हो सकती है या फिर अच्छे खासे अर्निंग ग्रैंड लीग में तो ज़रूर करा सकते हैं। तो इसीलिए मैंने इनको यहाँ पे इस टीम में ले लिया है। तो कुल मिला के तीसरी टीम भी हमारी काफ़ी अच्छी बन चुकी है। कप्तान और वाइस कैप्टन की बात करें तो ए जावेद को कप्तान बना रहा हूँ, पिछली टीम में वाइस कैप्टन बनाया था, और आर हलीम को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों, और ए जावेद तो काफ़ी बढ़िया बैटिंग करते हैं और स्ट्राइक रेट रख सकते हैं अच्छा, और आर हलीम भी काफ़ी बढ़िया बैटिंग तो कर ही सकते हैं, लेकिन कीपिंग भी है दोस्तों इनके पास, स्टंपिंग, रन आउट या फिर कैचिंग के एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट हमें मिल सकते हैं इनकी वजह से। तो इसीलिए इनको यहाँ पे मैं वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। फिर से एक बार करूँगा दोस्तों, इस यहाँ पे भी अगर आप उल्टा करना चाहें तो कर सकते हैं, ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है आर हलीम को कप्तान और ए जावेद को वाइस कैप्टन, इस तरह से भी आप बना सकते हैं। या फिर आप कोई और भी अगर टीम लगाते हैं, मल्टीपल्स टीम लगाते हैं, तो कहीं ना कहीं आर हलीम को भी कप्तान ज़रूर बनाएगा, क्योंकि ये भी बंदा काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी अच्छे फॉर्म में लग रहा है और खेल रहा भी अच्छा है। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने इन दोनों को कप्तान और वाइस कैप्टन चूज़ किया है, जिससे कि आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर कर सकते हैं और स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं, लेकिन थोड़ा रिस्की है दोस्तों। हाँ, एक बात ज़रूर कहूँगा, आर हलीम को कप्तान बनाते तो आपको एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट मिलेंगे कीपिंग की वजह से, क्योंकि वो बैटिंग में तो पॉइंट देंगे लेकिन साथ साथ कीपिंग में स्टंपिंग, रन आउट या फिर कैचिंग के एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकते हैं, तो आप उनको भी कप्तान ज़रूर बना सकते हैं इसी टीम में या फिर किसी और टीम में। लेकिन फिलहाल मैं इसी तरह से बनाऊँगा, क्योंकि ए जावेद का भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, इतना बुरा नहीं रहा है, तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं, या उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है, इस टीम को भी क्लोज करते हैं। तो I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलिए। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो वहाँ पर मैं आपको बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया गया और उस, उनकी जगह पर आप किसको ले सकते हैं, या फिर कुछ भी और अपडेट रहते हैं तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।